तो दोस्तों, सफलता की पोशाक किसी को भी तैयार नहीं मिलती है, उसको मेहनत से बनाना पड़ता है। मेहनत का हुनर चाहिए सफलता की पोशाक बनाने के लिए। हेलो एवरीवन, STUDY IAS में आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma, और वापस आ गया हूं the hindu की खबरों के साथ। आज डेट है मार्च 17, 2019 और डे है सुपर संडे। तो संडे का न्यूज़पेपर थोड़ा सा बड़ा आता है, तो आज का जो लेक्चर है वो भी थोड़ा सा लंबा हो सकता है। बिना देरी किए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आपको पता ही होगा मैं UNACADEMY पे एक verified as well as plus educator हूं, तो अपनी मोबाइल में UNACADEMY के लर्निंग ऐप खोलकर मेरा नेम सर्च करके आप लोग मुझे वहां पर फॉलो कर सकते हो। UNACADEMY के प्लस प्लेटफॉर्म पे मेरे दो कोर्सेज अवेलेबल होते हैं। पहला कोर्स है मेरा daily current affair show, as well as मैं UNACADEMY के प्लस प्लेटफॉर्म पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के Current affairs भी कवर करता हूँ। तो पेज नंबर 1 पे आपको जो पहली खबर मिलती है वो है patient India to work with China on Azhar. तो जब से चाइना ने अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल करते हुए मसूद अजहर को ग्लोबल टेररिस्ट की लिस्ट में आने से रोक लिया है, उसके बाद अब इंडिया के पास क्या क्या रास्ते बचे हैं, क्या क्या मार्ग बचे हैं, उसके बारे में ये पर्टिकुलर आर्टिकल है। बेसिकली हम लोग फेल हो गए यहाँ पे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के 1267 कमेटी के अंदर मसूद अजहर को लिस्ट करवाने के लिए, और यहाँ पे कारण रहा चाइना का वीटो पावर को इस्तेमाल करना। कोई भी कंट्री वीटो पावर का इस्तेमाल करके मैक्सिमम 9 महीने तक के लिए टेक्निकल होल्ड लगवा सकती है। इनिशियली 6 महीने का टेक्निकल होल्ड होता है, उसको यहाँ पे 3 महीने के लिए एक्सटेंड भी करवाया जा सकता है। तो अब इंडिया के पास है पूरे 9 मंथ्स और इंडिया यहाँ पे अपनी डिप्लोमेटिक पावर का पूरी की पूरी तरीके से इस्तेमाल करने की कोशिश करेगी। इसी चीज़ को इंडिकेट यहाँ पे हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री ने भी करा है कि हम लोग यहाँ पर चाइना के साथ डिप्लोमेटिक बातचीत करेंगे और यहाँ पे एक बड़े सॉल्यूशन की तरफ पहुँचने की हम लोग यहाँ पे कोशिश करेंगे। तो इंडिया को यहाँ पे दो चीज़ों का ध्यान रखना है, एक है पेशेंस, दूसरी है परसिस्टेंस। ये बिल्कुल आपकी लाइफ की तरह है, आपको अपने जीवन में भी पेशेंस और परसिस्टेंस रखना है अगर आपको कोई भी चीज़ अचीव करनी है तो। हम लोग लगातार चाइना के ऊपर एक प्रेशर बनाते रहेंगे, जिससे चाइना आगे जाकर जब हम इस रिजोल्यूशन को पेश करेंगे, वापस से पेश करेंगे, उस समय ये रिजोल्यूशन पास होता हुआ हम लोगों को नजर आए। According to China newspaper, China की आप मैगजीन और न्यूज़पेपर को उठा के देखोगे, वहां पर इस चीज़ को साफ बोला गया है कि आज की डेट में जितना प्रेशर चाइना झेल रहा है ग्लोबली, उतना चाइना ने कभी भी नहीं झेला था। क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर यहाँ पे 14:1 का रेशियो था। सिर्फ एक देश यहाँ पे चाइना इकलौता ऐसा था जिसने यहाँ पे मसूद अजहर को बचाया। और यहाँ पे चाइना ने उसके बाद बोला कि वो एक ट्रायंगुलर रिलेशनशिप लेकर आना चाहते हैं between China, India and Pakistan. और यहाँ पर उसके बाद एक ट्राइलेटरल टॉक के बाद जब एक रिजोल्यूशन पे आ जाएंगे, उसके बाद चाइना हेल्प करेगा इंडिया की मसूद अजहर को ऐसा ग्लोबल टेररिस्ट लिस्ट करवाने के लिए।
उन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात हुई है कि यहाँ पे government source point out that China has placed only hold, सिर्फ यहाँ पे होल्ड लगाया है और उसको आप पूरी की पूरी तरीके से ब्लॉक नहीं कह सकते हो। इंडिया बाकी सारे देशों से भी यहाँ पे मदद ले रहा है। फॉर एग्जांपल, जिस तरीके से फ्रांस ने बिल्कुल एसेट फ्रीज कर दिए हैं मसूद अजहर के, उसको भी हम लोग देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा प्रेशर बन रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स भी बड़े बड़े स्टेप उठा रहा है और चाइना भी पाकिस्तान की तरह धीरे धीरे आइसोलेट होता हुआ हम लोगों को नजर आ रहा है। यहाँ पे एक और चीज़ जो मैंने आपको समझाई थी वो ये थी कि इस पर्टिकुलर मुद्दे की वजह से इंडिया और चाइना के जो बायलेटरल रिलेशन है उसके बीच में कोई बदलाव नहीं आएगा। और इंडियन गवर्नमेंट का भी यही कहना था कि कोई ट्रेड रिलेशन में हमारे कोई भी बदलाव नहीं आएगा। बट यहाँ पे अगर आप इंडस्ट्रीज़ की जो एसोसिएशन है उनकी देखोगे तो वो यही प्रयास कर रहे हैं कि जो चीज़ें हम चाइना से इंपोर्ट कर रहे हैं उन चीज़ों पे हम लोग ज़्यादा टैरिफ्स लगाएं, उन चीज़ों को हम लोग बंद कर दें। However the hopes may be unfounded given that पिछले सालों में भी आप देखोगे फ्रॉम 2008 टू 2010 एंड 2016 टू 2018 जब इंडिया ने परस्यू किया था, इंडिया ने सपोर्ट किया था यहाँ पे कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की लिस्ट के अंदर मसूद अजहर को लिस्ट करवा सकें, चाइना ने उस समय एक चीज़ बोलकर ब्लॉक लगाया था कि इनएडिक्वेट इंफॉर्मेशन की इंडिया ने पूरी की पूरी तरीके से सारी इंफॉर्मेशन नहीं दी। पर यहाँ पे आप देखोगे धीरे धीरे इंडिया इंफॉर्मेशन देता गया और आज की स्थिति ये है कि 14:1 के रेशियो से चाइना को ब्लॉक करना पड़ा है। इसने चाइना को एक तरीके से सेग्रीगेट भी कर दिया, एक तरीके से अलग भी कर दिया है पूरी की पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी से। मैंने आपको लिस्टिंग भी करी थी कि चाइना ऐसा क्यों कर रहा है, क्या क्या कारण थे यहाँ पे। सबसे पहला यहाँ पे कारण था कि चाइना यहाँ पे पाकिस्तान का एक अलाय है। दूसरा कारण था चाइना का बिजनेस रिलेशन, चाहे वो यहाँ पे सीपैक हो, OBOR हो या जो भी इन्वेस्टमेंट चाइनीज इंडस्ट्री ने यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर की हुई है। 20 से 30 हजार लोग जो चाइना के पाकिस्तान के अंदर हैं उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड का काम भी यहाँ पे जैश और ISI करती है। इसके साथ साथ यहाँ पर इंडिया को सुपर पावर ना बनने देना भी एक कहीं ना कहीं इंटरनल मोटिव है चाइना का। और last but not the least, western powers China दिखाना चाहती है चाइना वेस्टर्न पावर्स को कि चाइना के पास कितना दमखम है। इन्हीं सब चीज़ों को हम लोग को याद रखना है। देखो, अगर मान लो चाइना ने ब्लॉक कर दिया तो ऐसे तो नहीं है कि पूरी की दुनिया में यहाँ पे अब मसूद अजहर के लिए सब जगह ओपन हो गई हैं। हम लोग बायलेटरली भी अलग अलग देशों के साथ यहाँ पे बातचीत करके, टॉक करके हम लोग मसूद अजहर की जितने भी यहाँ पे एसेट्स हैं उनको फ्रीज करवा सकते हैं, ट्रैवल के ऊपर बैन लगवा सकते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनको इंडिया यहाँ पे कर सकता है। और जो रीसेंट मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनको खारिज किया गया है। रिसेंट मीडिया रिपोर्ट्स में ये था कि इंडिया प्लान कर रहा है कि एक ओपन डिस्कशन किया जाएगा सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर चाइना को कन्फ्रंट करने के लिए और फोर्स किया जाएगा यहाँ पे चाइना को कि मसूद अजहर को लिस्ट करवा सके हम लोग ग्लोबल टेररिस्ट के रूप में। उन सारी की सारी चीज़ों को रिजेक्ट किया गया है। ओके, जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं विजय गोखले जी, उन्होंने यहाँ पे डिस्कस किया Pakistan based terrorism with the officials of the United States administration और थे वहाँ के कांग्रेस के कुछ मेंबर्स, क्योंकि यहाँ पे हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं विजय गोखले जी वो 3 दिन की विजिट पर हैं यूएस की।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि इस पर्टिकुलर आर्टिकल में आई थी। आगे बढ़ते हैं अपने अगले आर्टिकल की तरफ। अब पेज नंबर 1 पे आपको न्यूज़ मिलती है, India keeps Khalistan threat off Kartarpur talks. Kartarpur से रिलेट करते हुए 14 मार्च को इंडिया और पाकिस्तान के डेलीगेट्स के बीच में बातचीत हुई, जिसके अंदर इंडिया ने दो अपने मेन पॉइंट्स सामने रखे। सबसे पहला पॉइंट जो इंडिया ने सामने रखा था वो ये था कि वीज़ा फ्री यहाँ पे ट्रैवल होना चाहिए उन सारे श्रद्धालुओं का, उन सारे पिलग्रिम्स का जो कि इंडिया से पाकिस्तान विजिट कर रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो इंडिया ने सामने रखी कि नॉर्मल डेज में यहाँ पे 5000 लोगों को यहाँ पे जाने देना चाहिए हम लोगों को उस कॉरिडोर के थ्रू, और जो स्पेशल डेज होते हैं जैसे गुरु नानक देव जयंती है, बैसाखी है, उन दिनों हम लोगों को 10,000 लोगों को अलाउ करना चाहिए। यहाँ पर वो सारी की सारी बातचीत तो हो गई, बट करतारपुर कॉरिडोर्स के हम लोगों को पॉजिटिव्स पता हैं कि यहाँ पे सिख कम्युनिटी के लिए कितना इंपॉर्टेंट है करतारपुर कॉरिडोर, बट उसका नेगेटिव बैकड्रॉप्स भी हम लोगों को पता होने चाहिए। इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए बहुत ही बड़ा कंसर्न है यहाँ पे करतारपुर कॉरिडोर। मैंने आपको पहले भी बोला था कि इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा हम लोगों को हमेशा करतारपुर कॉरिडोर के साथ ही रखना है। यहाँ पे अभी पाकिस्तान के अंदर जब मीटिंग हुई थी करतारपुर कॉरिडोर को रिलेट करते हुए, वहाँ पर जो लोग खालिस्तान को सपोर्ट करते हैं, जो कि हमारे पंजाब के डिवीजन को सपोर्ट करते हैं, उन लोगों को इनवाइट किया गया था, जो कि हम लोगों के लिए, हमारी फॉरेन पॉलिसी के लिए, हमारे एजेंडा के लिए अच्छी बात बिल्कुल नहीं है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर हमारे देश को तोड़ने की बात करेगा तो वो हमारे देश के लिए खतरा है। यहाँ पर उन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोगों को बात करनी है इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर कि इंडिया बिल्कुल रिफ्यूज़ कर रहा है कि हम इस तरीके से यहाँ पर बातचीत नहीं आगे बढ़ा सकते हैं। इंडिया ने एक तरीके से अपोज करने की कोशिश करी है, बट इंडिया ने ओपनली इस चीज़ को नहीं बोला है उस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर। इंडिया ने ओपनली क्यों नहीं बोला? The reason was India नहीं चाहता था कि पाकिस्तान इस पर्टिकुलर पूरे मुद्दे को एक डेविएशन वाली फॉर्म में ले जाए, कॉरिडोर को यहाँ पे डेविएट कर दे, और जिस वजह से हम जिस मुद्दे को कोई तवज्जो नहीं देना चाहते उस मुद्दे को तवज्जो मिल जाए। मैंने आप लोगों के साथ नवंबर 2018 के अंदर सिख फॉर जस्टिस नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र किया था, जो कि यूएस कनाडा बेस्ड आउटफिट है, जो कि ये प्लान कर रही है कि खालिस्तान अलग होना चाहिए पंजाब से, और इस ऑर्गेनाइजेशन को हम लोगों ने एक तरीके से बैन कर रखा है। इन्होंने खालिस्तान का रेफरेंडम भी किया था 2020, और यहाँ पर इन्होंने ब्रिटेन के अंदर भी किया था, जब इंडियन गवर्नमेंट ने ब्रिटेन को रिक्वेस्ट करी थी कि ऐसी चीज़ें उनकी टेरिटरी के अंदर नहीं होनी चाहिए जो कि इंडिया के डिवीजन की बात करें। तो अभी तक इन मुद्दों के ऊपर हम लोगों ने बात नहीं करी है, बट कहीं ना कहीं पाकिस्तान के साथ ये हमारा बहुत बड़ा कंसर्न है। एक कंसर्न हमारे लिए ये भी है, वैसे भी इन्फिल्ट्रेशन की जो यहाँ पे आप देखोगे जो घटनाएं हैं वो बढ़ती जा रही हैं, और जिस तरीके से अभी हम लोगों ने पुलवामा अटैक हुआ हमारे देश में, उसके बाद हम लोगों को और भी ज़्यादा सतर्क रहना है। तो एक छोटा सवाल यह है कि क्या जो करतारपुर कॉरिडोर है वो यहाँ पे जो लोग इनफिल्टर करते हैं, जो पाकिस्तान से इंडिया आ जाते हैं लीगली, क्या उनको एक मार्ग नहीं प्रोवाइड कर देगा? ये कुछ इंपॉर्टेंट इशू हैं जो करतारपुर कॉरिडोर से रिलेट करते हुए हम लोगों को याद रखने हैं। While Pakistan prime minister talk about peace, उनके जो आर्मी चीफ हैं वो यहाँ पे ईविल्स को यहाँ पे हमेशा प्रमोट करते रहते हैं। Number of ISI back terror modules जो कि पाकिस्तान जो पंजाब के अंदर आते हैं उनको बस्ट किया गया, ऐसा यहाँ पे कहना था चीफ मिनिस्टर का, और भी बहुत सारे यहाँ पे जो लोग थे उनका ये कहना था। और पाकिस्तान जितने भी स्टेप उठा रहा है यहाँ पर टेररिस्ट को यहाँ पे पकड़ रहे हैं, उन्होंने 200 से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया है, या आप लोग जैसे दो ऑर्गेनाइजेशन को उन्होंने बैन किया है जिसमें फलाह इंसानियत एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो वो चीज़ें परमानेंट होनी चाहिए, ठीक है, यहाँ पे टेम्प्रेरी चीज़ों से काम नहीं बनेगा। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बात हुई। आगे बढ़ते हैं पेज नंबर 2 की तरफ। पेज नंबर 2 पे आपको एक कॉन्क्लेव का जिक्र मिलता है। हेडलाइन है food for thought, conclave calls for promoting good food and discouraging the bad habits. जिस यहाँ पे कॉन्क्लेव का जिक्र हुआ है उसकी हेडलाइन है the national conclave on food. खाने के ऊपर यहाँ पे कंक्लेव हो रही है और इसका मेन एजेंडा क्या था कि अच्छे खाने को, गुड फूड को हमें प्रमोट करना है और ख़राब फूड को हमें डिस्करेज करना है। यहाँ पर जो डायरेक्टर जनरल हैं centre for science and environment की, उनका ये कहना है कि आप लोग अपनी इंडस्ट्री से हमारी किचन्स को नहीं चला सकते हो। यहाँ पर जिस चीज़ के ऊपर गौर दिया गया वो ये है कि food safety and standards authority of India जो हमारी फसाई है उसको कुछ रूल्स, उसको कुछ रेगुलेशंस हम लोगों के सामने ऐसे रखने चाहिए जो कि खाने के ऊपर यहाँ पे कुछ रेस्ट्रिक्शन लगा सकें। यहाँ पे हम लोग एक लेबलिंग की बात करते हैं जिसे हम लोग HFSS कहते हैं। HFSS is high in fat, salt and sugar foods. ये वो वाले फूड्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी को सबसे ज़्यादा नुकसान देते हैं। जितनी भी बीमारियां होती हैं, चाहे वो डायबिटीज़ ही क्यों ना हो, वो भी इन्हीं पर्टिकुलर चीज़ों की वजह से होती है। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में कैटेगरी का जिक्र आया जिसका नाम है the red food category. This category is important for your examination. Basically red food category होती कौन सी है? WHO के हिसाब से जब हम लोग किसी खाने को यहाँ पे पैक करते हैं, पैकेज्ड फूड हम लोग यहाँ पे लेते हैं, और जिन फूड्स के अंदर आपको फैट, सोडियम, शुगर ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलता है, जिसे हम लोग HFSS food कहते हैं, high in fat, salt and sugar foods कहते हैं, उनके ऊपर आपको रेड कलर का एक मार्क और रेड वार्निंग दिखाई देती है। It's a warning label. जिस तरीके से आप लोग कोई टबैको प्रोडक्ट लेते हो उसमें 85% उसके फ्रंट पे आप लोगों को यहाँ पर एक वार्निंग दिखाई देती है, उसी तरीके से इन प्रोडक्ट्स के ऊपर भी आपको वार्निंग दिखाई देती है। उन सारी की सारी वार्निंग को हम लोग red food category of foods के नाम से जानते हैं। At present mandatory element on a label are, आज की डेट में आपको किसी भी पर्टिकुलर फूड प्रोडक्ट के पीछे जो लेबलिंग मिल जाएगी वो कौन सी होती है? एनर्जी लिखी होती है, प्रोटीन लिखा होता है, कार्बोहाइड्रेट कितना है, फैट कितना है, यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखी होती है।
बट यहाँ पे सॉल्ट के बारे में बताना या सोडियम के बारे में बताना वो मैंडेटरी नहीं है। इसी वजह से जो खाने के आइटम्स हैं उसमें आपको कभी भी पीछे सॉल्ट या सोडियम नहीं देखने को मिलेगा, और वो सॉल्ट जो कि आपके लिए सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, बीपी में सबसे ज़्यादा नुकसानदायक होता है यहाँ पे सॉल्ट, ओके, जो कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज के लिए बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर होता है। तो उन्हीं के ऊपर यहाँ पे एक पैकेजिंग होनी चाहिए, रेड फूड कैटेगरी हम लोग उसको कहेंगे, और इसी के ऊपर सारी की सारी बातचीत हो रही है। तो मेन यहाँ पे हमारे सामने जो चैलेंज है वो क्या है, तो चैलेंज is कि हमारे सामने कुछ रूल्स और रेगुलेशन फसाई को सामने रखने चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आपको एडवर्टाइजमेंट मिलता है एक यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का, क्योंकि देश का त्यौहार आने वाला है, 2019 के लोकसभा चुनाव आने वाले हैं। I can stop them, यहाँ पे जो I can stop them का जो जिक्र आया है वो बेसिकली उन लोगों के लिए आया है जो कि किसी पॉलिटिकल पार्टी से कंसर्न रखते हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, जो पोलिंग बूथ एजेंट्स हैं, जो कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को वायलेट करते हैं, उनके लिए यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, I can stop them, you can stop them. अब आप लोग उन्हें कैसे स्टॉप कर सकते हो? आपके पास एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है C Vigil application. Election commission of India ने सी विजिल एप्लीकेशन की फुल फॉर्म दी है। इस चीज़ को आप लोग याद रखना, जब भी एग्जामिनेशन में आएगा इसी में से ही आएगा। क्या है C Vigil? C Vigil is a fast track election related complaint reception and redressal mobile application which you can use to report incidents of misconduct within minutes of having witnessed them. ये एक fast track election related complaint reception की एक एप्लीकेशन। अगर आपको कोई भी चीज़ ऐसी दिखाई देती है कि कोई भी व्यक्ति मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को वायलेट कर रहा है आपके एरिया में, आप उसकी पिक्चर, उसकी वीडियो एकदम क्लिक करके अपलोड कर सकते हो, उस इंसिडेंस को रिपोर्ट कर सकते हो और एक इलेक्टोरल ऑफेंस होने से आप लोग रोक सकते हो। इसके साथ साथ आप सी विजिल एप्लीकेशन का किन किन जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हो। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को कोई अगर वायलेट कर रहा है, कोई अनएथिकल प्रैक्टिस कर रहा है ड्यूरिंग the election, कोई पॉलिटिकल मिसकंडक्ट हो रहा है, या इलेक्शन के अंदर किसी ने एक्सपेंडिचर वायलेशन किया है, उस समय पर सी विजिल एप्लीकेशन का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। सी विजिल एप्लीकेशन के साथ एक और एप्लीकेशन को यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था जिसका नाम था ऑब्जर्वर्स एप्लीकेशन। आपको याद होगा मैंने आपके साथ डिस्कशन में लिया था ऑब्जर्वर्स एप्लीकेशन। ये आपके लिए आज का एक और सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर रहा हूं, what is observers app. आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 8 पे आपको खबर मिलती है, pilgrims hit a drought reduces Pampa to a trickle. यहाँ पे बात हो रही है पैम्पा रिवर के बारे में, जिसको आप लोग पैम्बा रिवर के नाम से भी जानते हो। इस आर्टिकल से जो आप लोगों को पढ़ने वाली समझने वाली चीज़ें हैं वो ये हैं, नंबर 1 कि जो पैम्बा या पैम्पा रिवर है ये कौन सी स्टेट में है, ये है केरला के अंदर। दूसरी चीज़ है जो आप लोगों ने साबरीमाला टेम्पल का नाम सुना है, वो साबरीमाला टेम्पल यहाँ पे इस पैम्पा रिवर के किनारे पर लोकेटेड है। It is on the bank of Pamba river. यहाँ पे इस आर्टिकल से इंपॉर्टेंट है पैम्बा रिवर के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स आप लोगों के लिए। Pamba river third longest river है केरला के अंदर। केरला की लॉन्गेस्ट रिवर है यहाँ पे पेरियार, उसके बाद आती है भदाताफूजा और फिर आती है पेम्बा। तीनों की तीनों नदियाँ ही यहाँ पे वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स बहुत कम है तो उसके आपको नेम्स याद होने चाहिए। एक और चीज़, Sabarimala temple dedicated to Lord Ayyappa is located on the banks of river Pamba और दक्षिण भागीरथी के नाम से भी पैम्पा रिवर फेमस है। पौराणिक काल में, एंशिएंट टाइम्स में इस रिवर को रिवर बारिश के नाम से भी जानते थे। जो रिवर पैम्पा है, it enriches the land of Pathanamthitta district and Kuttanad area of Alappuzha district and few areas of Kottayam. तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है आप लोगों के लिए पैम्पा रिवर। आगे बढ़ते हैं हम लोग अपनी अगली न्यूज़ की तरफ। न्यूज़ है पेज नंबर 8 पे, Khajaguda rock heritage turning to dust. तो खाजागुड़ा जो यहाँ पर जगह है, जो आज की डेट में तेलंगाना के अंदर है, वो अपने रॉक्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। वहाँ पे पत्थर जैसे रखे हुए हैं वो वैसे ही रखे रहते हैं। कुछ फिजिक्स के बहुत सारे लॉ को भी अपोज करते हैं ये सारे के सारे रॉक्स। अगर आपने इन रॉक्स को नहीं देखा हो तो गूगल सर्च करके आप लोग ज़रूर देख लेना। यहाँ पे एक बहुत बड़ा पोर्शन है खाजागुड़ा हेरिटेज रॉक का, जो कि यहाँ पे डस्ट से घिरता जा रहा है। जो रॉक फॉर्मेशन है यहाँ पे हिल के ऊपर, वाइड रोड्स के ऊपर, उसके ऊपर डस्ट इकट्ठा होता जा रहा है और उसका कारण है यहाँ पे वाहनों का आना जाना। यहाँ पे जो स्ट्रीम्स ऑफ व्हीकल्स हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में आ रहे हैं। खाजागुड़ा रॉक फॉर्मेशन की अगर हम लोग बात करें, उसको हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी कोई ने यहाँ पे उसे कुछ प्रोटेक्शन दी थी, बट हमारे सामने जब 2017 तेलंगाना हेरिटेज एक्ट आया, उसने इस रॉक फॉर्मेशन को यहाँ पे एज अ प्रोटेक्टेड साइट के रूप में रजिस्टर नहीं किया, जिस वजह से हमारी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट धरोहर, अर्थ की जियोलॉजिकल हिस्ट्री से रिलेट किया हुआ एक चैप्टर यहाँ पे डिस्ट्रक्ट होता हुआ हम लोगों को नजर आ रहा है। यहाँ पे एक केव भी है जिसको यहाँ पे फखरुद्दीन बाबा गुट्टा या मेहर बाबा केव के नाम से जानते हैं। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस पर्टिकुलर चीज़ से लिंक करते हुए। इसी आर्टिकल में आपको एक और चीज़ मिली, हाइड्रोलॉजिक चेंज्ड। तो यहाँ पे जो हाइड्रोलॉजी है इस एरिया की वो भी हमें बदलती हुई नजर आई है, क्योंकि जो हिल है वो हमें डिस्ट्रक्ट होती हुई नजर आई है। उसमें यहाँ पे लोगों ने उसको डिस्ट्रक्ट कर दिया है, ख़राब कर दिया है। पहले यहाँ पर जो पानी आता था हिल के ऊपर से वो ननका मुगुड़ा लेक में आके इकट्ठा हो जाता था, बट आज जो पानी आता है वो अलग अलग डायरेक्शन में बह जाता है, जिस वजह से उस पर्टिकुलर जगहों पर हम लोगों को फ्लड वाली कंडीशन भी बढ़ती हुई नजर आई। इलीगल क्वारिंग हो रही है वहाँ पे, जो कि लैंडस्केप को ख़राब कर रही है। यहाँ पे बहुत सारे, यहाँ पे कई जगहों पर हम लोग इस तरीके की चीज़ देख रहे हैं जहाँ इलीगल इंडस्ट्रीज कंस्ट्रक्ट हो रही हैं। मैसिव रॉक्स और डेब्रिस को मूव कराने की भी यहाँ पे कोशिश कर रही है। तो यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए कि हम लोग हमारी एक हेरिटेज को प्रोटेक्ट कर सकें।
आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। पेज नंबर 9 पे आपको खबर मिलती है, low conviction hinders fight against spurious drugs. यहाँ पे स्प्यूरियस ड्रग्स के बारे में बात हो रही है, हार्मफुल ड्रग्स के बारे में बात हो रही है, एडल्टर ड्रग्स के बारे में बात हो रही है, उन ड्रग्स के बारे में बात हो रही है जिनको एडल्टर तो किया जाता है, उनको यहाँ पे उनके जो केमिकल कंपोजिशन है उनको छेड़ा तो जाता है, बट उनको सही मात्रा में नहीं यहाँ पे छेड़ा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो स्प्यूरियस ड्रग्स हैं उनके बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स होते हैं, वो इवन लोगों को मार भी सकते हैं। इंडिया ने अभी तक सिर्फ 35 केसेस जो इन ड्रग्स से रिलेट करते थे उनको यहाँ पे सॉल्व किया है, और यहाँ पर टोटल जो केसेस थे वो 606 के आसपास थे। अब इस पर्टिकुलर समय पे आप देखोगे 328 लोगों को अरेस्ट भी किया गया था and as many as 15,749 samples were declared not of a standard quality, अच्छी क्वालिटी के नहीं थे वो, और 593 samples were declared as spurious और एडल्ट्रेटेड, जहां पर 2,33,906 सैंपल्स को टेस्ट किया गया पिछले 3 सालों के अंदर। Basically 54th parliamentary standing committee on chemicals and fertiliser ने इस चीज़ को नोट डाउन किया। हमारे देश का जितना बड़ा साइज़ है, मेडिकल इंडस्ट्री का जितना बड़ा यहाँ पे साइज़ है, उस हिसाब से जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो यहाँ पे सोल्ड होती हैं ये सारी की सारी दवाइयाँ हमारे देश के अंदर, उनका सैंपल साइज़ अच्छी तरीके से मेज़र नहीं किया जाता है। यहाँ पे जब भी सैंपल साइज़ मेजर किया जाता है 1000 या 2000 लोगों को किया जाता है 1.2 बिलियन लोगों में से। तो हमें इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान देना है, सरकार को इन सब चीज़ों के ऊपर रोक लगानी है। आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। आपको खबर मिलती है UN meet dilutes India's plan to phase out single use of plastic. तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट असेंबली की मीटिंग कहाँ चल रही है? नैरोबी के अंदर चल रही है, जहां पे सबसे ज़्यादा ध्यान प्लास्टिक्स के ऊपर दिया जा रहा है, सिंगल यूज प्लास्टिक के ऊपर दिया जा रहा है। इंडिया ने यहाँ पे एक रिजोल्यूशन पेश किया था कि हम लोग फेज आउट कर देंगे single use of plastic by 2025, but it was watered down, उसको यहाँ पे नीचे रख दिया गया। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो हम लोगों ने बनाया था 2018 के अंदर और जून 5, 2018, उस समय पर हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर ने इस चीज़ की प्लेज ली थी कि वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक को एलिमिनेट कर देंगे इंडिया से बाय 2022। कुछ हमारे देश में स्टेट्स भी हैं जैसे महाराष्ट्र है, तमिलनाडु है, हिमाचल प्रदेश है, उन्होंने इसकी तरफ कुछ काम करना चालू भी किया, कुछ प्लास्टिक बैग्स को बैन कर दिए, कुछ डिस्पोजेबल आइटम्स को भी यहाँ पे बैन कर दिए थे। इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर कुछ चीज़ें डिक्लेयर हुई हैं, बट इंडिया ने जो यहाँ पे रिजोल्यूशन रखे थे उनको मिस किया गया। फरवरी 16 को इंडिया ने जो इनपुट दिया उसको अगर हम लोग रीड आउट करें तो ये है, we will decisively address to the damage to our ecosystem, जो कि यहाँ पे अनसस्टेनेबल यूज और disposable of single use plastic products की वजह से हुआ है, और हम लोग बिल्कुल फेज आउट करने की कोशिश करेंगे by 2025 the single use of plastic products. But यहाँ पे यूनाइटेड नेशन की मीटिंग में यही बोला गया कि हर देश अपने हिसाब से नेशनल डिटरमाइंड गोल जिस तरीके से बनाए थे उसी हिसाब से गोल बना सकता है, और 2030 तक की यहाँ पे डेडलाइन दी गई।
तो final declaration on March 15 remove the firm timeline और फर्म टाइमलाइन को एडिट कर दिया गया और रिडक्शन बाय 2030 यहाँ पे लगाया गया। साथ ही बोला गया यहाँ पे कि we will address the damage to our ecosystem caused by the unsustainable use and disposable of plastic product including significantly reduced by 2030। और इंडिया चाहता था कि यहाँ पे जो डेट हो वो 2025 हो। इसी के साथ इंडिया ने नाइट्रोजन पॉल्यूशन से रिलेट करते हुए भी एक और रिजोल्यूशन पेश किया गया था। इंडिया ने यहाँ पे बोला था कि जो नाइट्रोजन यूज़ है वो एफिशिएंसी उसकी बहुत ज़्यादा कम है और पॉल्यूशन को बहुत ज़्यादा यहाँ पे डोनेट करता है, एक्साइट करता है। यहाँ पे नाइट्रोजन ह्यूमन हेल्थ के लिए भी कंसर्न है, इकोसिस्टम के लिए भी कंसर्न है, क्लाइमेट चेंज को कंट्रीब्यूट करता है, हमारी ओजोन लेयर को डिप्लीट करता है और बहुत ही थोड़ा पोर्शन होता है यहाँ पे प्लास्टिक का जो कि ग्लोबली यहाँ पे रिसाइकल किया जाए। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे देश में सिर्फ 50% से भी कम यहाँ पे जो प्लास्टिक है उसे रिसाइकल किया जाता है, बाकी सारा ऐसे ही वेस्ट पड़ा रहता है, जिसकी वजह से हमारा ग्राउंड वाटर, सॉइल और फूड चेन भी पूरी की पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होती है हम लोगों को नजर आती है। तो टॉप ऑफिशियल ने यहाँ पे बताया कि इंडिया का जो कमिटमेंट है to phase out the plastic pollution, India ने अपनी तरफ से फर्म रखा है। इंडिया ने नेगोशिएट करने की कोशिश करी, डिबेट करने की कोशिश करी। सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के एस्टिमेट के हिसाब से देखें तो 2015 के अंदर इंडिया ने जनरेट किए थे 15,000 tons of plastic waste daily, और जिनमें से आप देखोगे 70% जो प्लास्टिक प्रोड्यूस हुआ था वो एज अ वेस्ट ही चला गया था। 17 स्टेट्स ने भी यहाँ पर जो प्लास्टिक के ऊपर बैन लगाया है वो भी सिर्फ ऑन पेपर लगाया है, सिर्फ कागजी यहाँ पे बैन लगाया है, ग्राउंड सेंस में हम लोगों को बैन लगता हुआ नहीं नजर आया। आगे बढ़ते हैं, आगे आपको खबर मिलती है quieter greener homage to Belur saint. यहाँ पे जिन बेलूर सेंट के बारे में बात हो रही है वो है रामकृष्ण परमहंस जी। आपकी मॉडर्न इंडिया के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है यहाँ पर रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद जी के बारे में जानना, because they were religious reformers. Okay, यहाँ पे बात हो रही है कि रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन ने अपनी पुरानी चली हुई जो रीत थी उसे तोड़ा और यहाँ पे वो फायर वर्क्स का, आतिशबाजी का इस्तेमाल नहीं करेंगे जब वो लोग श्री रामकृष्ण जी का बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे होंगे। इसके एक तो दो कारण हैं, एक तो एनवायरनमेंट को यहाँ पे बचाना चाहते हैं, दूसरा इंपॉर्टेंट ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया था 23 अक्टूबर को, ओके, पिछले साल, कि यहाँ पे हम लोगों को फायरवर्क्स का इस्तेमाल नहीं करना है, इन वजहों से ये सारी की सारी चीज़ें की गई हैं। The birth anniversary program of the 19th century Saint Ramakrishna is marked by a pre-dawn aarti, Vedic chanting and a homa. Homa का मतलब होता है यहाँ पे जब भगवान का आवाहन किया जाता है। 17 मार्च को यहाँ पे एनिवर्सरी होती है, बर्थ एनिवर्सरी होती है श्री रामकृष्ण परमहंस की।
तो यहाँ पे रामकृष्ण परमहंस जी के बारे में भी हम लोग कुछ डिस्कशन लेंगे अपने आगे वाले आर्टिकल्स के अंदर, बट उससे पहले आपको याद रखना है कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने 5 करोड़ रुपए का फाइन इम्पोज किया था यहाँ पर वेस्ट बंगाल की सरकार के ऊपर कि उन्होंने यहाँ पे जो एयर क्वालिटी है कोलकाता के अंदर और हावड़ा के अंदर उसे कम करने के लिए कोई भी कदम नहीं उठाए। रामकृष्ण मिशन के बारे में कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट बातें। तो Ramakrishna Paramahamsa was a priest in a temple of Dakshineswar near Calcutta, और वो बहुत सारे रिलीजियस लीडर्स के साथ आए, उनके साथ बातचीत करी, उनके साथ यहाँ पे बहुत से सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करी, जिनमें से एक केशव चंद्र सेन जी भी थे और दयानंद सरस्वती जी भी थे। इन्हें कंटेम्प्रेरी इंडियन इंटेलेक्चुअल भी कहा जाता है, जो कि अपने कल्चर, अपने रिलीजन में यहाँ पे फेथ रखते थे और जिनके रिलीजन को यहाँ पे वेस्टर्न पावर्स ने यहाँ पे चैलेंज भी किया, बट उन्होंने अपनी टीचिंग से सबको यहाँ पे ये एश्योरेंस दी कि यहाँ पर जो रिलीजन है वो कितना ऊपर है। इनके फेवरेट डिसिपल थे यहाँ पे स्वामी विवेकानंद जी, जिन्होंने हमारा नाम पूरी दुनिया में फेमस किया, खासकर जब रिलीजियस कॉन्फ्रेंस हुई थी शिकागो के अंदर। और 1897 के अंदर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। रामकृष्ण मिशन का जो मेन टैगलाइन है वो है the best way to serve God is to serve mankind. अगर आप लोग यहाँ पर मैनकाइंड की सेवा करते हो, लोगों की मदद करते हो, तो वो इक्विवेलेंट है कि आप लोग यहाँ पे भगवान की सेवा कर रहे हो। बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, बहुत सारे हॉस्पिटल्स, बहुत सारे और ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे रामकृष्ण मिशन के अंदर वर्क कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं अपनी अगली न्यूज़ की तरफ। पेज नंबर 10 पे आपको खबर मिलती है, election commission sets pre poll deadline for manifestos. Election commission ने यहाँ पे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तो निकाल ही दिया था, उसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें और ऐड कर दी गई हैं। इलेक्शन कमीशन ने यहाँ पे फिक्स कर दी है outer limit for the release of party manifesto. जो पार्टी मैनिफेस्टो होती है उसकी यहाँ पे लिमिट मेंटेन कर दी है under the model code of conduct. और यहाँ पे पोलिंग से 48 आवर्स पहले ही आप लोग अपने यहाँ पे मैनिफेस्टो निकाल सकते हो। वो जो 48 आवर्स का जो पीरियड होता है, जिसे हम लोग साइलेंस पीरियड के नाम से जानते हैं, उस पर्टिकुलर पीरियड के अंदर कोई भी मैनिफेस्टो रिलीज नहीं होगा। इसी चीज़ को यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने हम लोगों के सामने रखा है। इलेक्शन कमीशन ने बोला है, in case of a single phase election manifesto shall not be released during the prohibition period, जिसको यहाँ पे section 126 of the representation of peoples act के अंदर प्रिस्क्राइब किया गया है। जहाँ पे मल्टी फेज पोल्स हैं, जैसे लोकसभा के अंदर बहुत स्टेट्स ऐसी हैं, जैसे यहाँ पे वेस्ट बंगाल है जहाँ पे 7 फेजेस में इलेक्शन है। The 48 hours restriction will apply before each polling date. इन सब चीज़ों को ध्यान में रखा गया और यही चीज़ इस पर्टिकुलर आर्टिकल में थी। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 12 पे आपको खबर मिलती है, Indians to get more time to find work in United Kingdom.
यहाँ पे उन इंडियंस के लिए अच्छी खबर है जो कि यूके के अंदर काम करना चाहते हैं, पहले पढ़ाई करने जाते हैं। तो जो यूके के अंदर लोग यहाँ पे अपनी अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री ले रहे हैं, उनको अब 6 महीने का एक्सटेंशन दिया जाएगा अपनी नौकरियाँ ढूंढने के लिए। और जो लोग यहाँ पे डॉक्टरेट वाली डिग्रीज कर रहे हैं, पीएचडी वाली डिग्रीज कर रहे हैं, उनको यहाँ पे 1 साल का 1 ईयर का टाइम दिया जाएगा अपनी नौकरी ढूंढने के लिए। और यहाँ पे उनको 3 महीने का वीज़ा भी प्रोवाइड किया जाएगा फॉर स्किल्ड वर्क्स। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट हैं जो इंडिया और यूके के बीच में हम लोगों को देखने को मिली। साथ ही आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 13 पे आपको खबर मिलती है tea industry wants output regulation. तो जो चाय वाली इंडस्ट्री है उसको आउटपुट रेगुलेशन की ज़रूरत है। बेसिक the thing is कि आउटपुट जो है टी इंडस्ट्री का वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, मतलब सप्लाई हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है, डिमांड उतनी ही है, तो इस वजह से हम लोगों को जनरल प्राइस घटते हुए नजर आ रहे हैं। नॉर्थ इंडिया की जो टी इंडस्ट्री है वो चाहती है कि आउटपुट के ऊपर कुछ रेगुलेशन होना चाहिए और यहाँ पे ओवर सप्लाई को लिमिट कर देना चाहिए। क्रिसिल की रिपोर्ट की माने तो जो टी प्रोडक्शन है इंडिया के अंदर वो उसने compound annual growth rate 3.2% achieve किया। बट अगर इसी चीज़ को आप लोग यहाँ पे कंजम्पशन इनके इंक्रीज के ऊपर देखते हो तो वो सिर्फ 1.7% था। तो यहाँ पे जो डिस्पैरिटी हुई है इस वजह से यहाँ पर जो रेट्स हैं वो हम लोगों को कम होते हुए नजर आ रहे हैं। फाओ ने यहाँ पे प्रोजेक्ट किया था कि ग्लोबल प्राइस डिक्लाइन 1.4% होगा इन नॉर्मल टर्म्स और 3.6% होगा in real terms over the next decade. तो यहाँ पे मेन ज़रूरत क्या है? मेन ज़रूरत है एक लॉ, एक रेगुलेटिंग लॉ लाने की, एक यहाँ पे एक रेगुलेशंस लाने की, जिससे सप्लाई और आउटपुट को कंट्रोल किया जा सके। तो इंडस्ट्री का मेन फोकस यहाँ पे क्वालिटी और वैल्यू एडिशन रहना चाहिए, ऐसा इस आर्टिकल का कहना है। आपके लिए एग्जाम रेलिवेंट है चाय के बारे में जानना, टी के बारे में जानना। तो टी की बात करते हैं तो टी एज अ क्रॉप कहाँ पे ग्रो होती है, उससे पहले आपको समझना पड़ेगा क्या क्लाइमेटिक कंडीशन में ग्रो हो सकती है, जहाँ पे हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट हो। हॉट मतलब एक वेदर उसका बहुत सूटिंग एम्बिएंट वेदर हो, 13 डिग्री सेल्सियस से लेकर 28 टू 32 डिग्री सेल्सियस के बीच में। अगर 23 डिग्री 32 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर होता है, 32 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे जो फोटोसिंथेसिस के लिए वो बहुत ही अनफेवरेबल टेम्परेचर हो जाता है। यहाँ पर लो ह्यूमिडिटी होना ज़रूरी है, ह्यूमिड क्लाइमेट होना ज़रूरी है, पर लो ह्यूमिडिटी। जो टेम्परेचर होता है विंटर के अंदर जब 12 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है तो टी ग्रो नहीं कर पाती है, उसे हम लोग विंटर डोरमेंसी के नाम से जानते हैं। टी के लिए सबसे बेस्ट टाइम ग्रो करने का वो मार्च के आसपास होता है, जो कि इस समय चल रहा है। यहाँ पर एसिडिक सॉइल का इस्तेमाल किया जाता है विथ 4.5 टू 5.5 pH, जो कि सबसे ज़्यादा सुटेबल होता है यहाँ पे टी के लिए। इंडिया के अंदर अगर प्रोडक्शन की आप लोग बात करते हो तो असम के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती है टी की, फिर वेस्ट बंगाल के अंदर होती है, फिर तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका। इसके साथ साथ अगर हम लोग देखें कि पूरी दुनिया में टॉप 5 प्रोड्यूसर्स कौन से हैं टी के, तो नंबर 1 पे आता है चाइना, नंबर 2 पे आता है इंडिया, नंबर 3 पे है केनिया, नंबर 4 पे है श्रीलंका, नंबर 5 पे है टर्की। आप इंडिया का मैप देख सकते हो अपनी लेफ्ट हैंड साइड में कि कहाँ कहाँ टी ग्रो होती है। जो ग्रीन वाले एरियाज हैं बेसिकली वो टी के सबसे मेजर प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं।
आगे बढ़ते हैं, 5W में आपको खबर मिलती है ब्रेग्जिट के बारे में। ब्रेग्जिट व्हाट्स नेक्स्ट, आगे क्या है ब्रेग्जिट के अंदर? तो सबसे पहली चीज़, ये ब्रेग्जिट होता क्या है? ब्रेग्जिट का मतलब है Britain exiting from European Union. तो यूरोपियन यूनियन से यहाँ पे ब्रिटेन एग्जिट करना चाहता है। और यहाँ पे थर्सडे को क्या हुआ था, एक सेकेंड रेफरेंडम के लिए यहाँ पे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उन्हें वोट करना था कि दूसरी बार रेफरेंडम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मेजॉरिटी ने यहाँ पे बोला, this means कि ये नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि जो पहले डिसाइड किया गया था कि ब्रेग्जिट होगा, उसी चीज़ को अब यहाँ पे मेंटेन किया जाएगा और इस एग्रीमेंट को अब विड्रॉ नहीं किया जाएगा। जो फर्स्ट रेफरेंडम हुआ था उसमें 51% के आसपास लोगों ने बोला था कि यहाँ पे ब्रिटेन को यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं होना चाहिए। Now what's the withdrawal agreement? ये विड्रॉल एग्रीमेंट क्या होता है? अगर किसी भी देश को यूनाइटेड किंगडम से, मतलब किसी भी देश को अगर यूरोपियन यूनियन से बाहर आना है तो उसको पर्टिकुलर एग्रीमेंट करना पड़ता है और इस एग्रीमेंट के अंदर कुछ ट्रांजिशन पीरियड होता है कि कितने सालों के अंदर ये इंप्लीमेंट होगा। जैसे यहाँ पे अगर यूके की बात करें तो वो मार्च 29 को अप्लाई होकर दिसंबर 31 2020 तक चलेगा। अब मार्च 29 से यहाँ पे ब्रिटेन अलग तो हो जाएगा यूरोपियन यूनियन से, बट उसके ऊपर जो रेस्ट्रिक्शंस हैं, जो सैंक्शंस हैं, वो लगे रहेंगे दिसंबर 31 2020 तक। यहाँ पर आप देखोगे वो ट्रांजिशन पीरियड जैसे ही किक्स इन होगा उसके बाद यूरोपियन यूनियन को कुछ यहाँ पे रूल्स होते हैं उनके, उनको मानना पड़ेगा यूके को। यूके को यहाँ पे कुछ पैसे भी पे करने पड़ेंगे जो कि हैं 39 billion pounds, okay, as an instalment यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। जो लोग यहाँ पे यूरोपियन यूनियन के सिटीजन्स यूके के अंदर रह रहे हैं वो अपनी रेजिडेंसी को रिटेन करेंगे, जो उनके पास सोशल राइट्स हैं उन्हें उनको एंजॉय करने दिया जाएगा। यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है नॉर्दर्न आयरलैंड को लेकर और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड को लेकर, उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी और अगर वो सॉल्व नहीं होता है तो नो ट्रेड डील यहाँ पे हम लोगों के सामने आ सकती है। बेसिकली बैकड्रॉप क्या है, अगर आप लोग यहाँ पे नॉर्दर्न आयरलैंड को देखते हो और यहाँ पे आप लोग अगर देखते हो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड को, तो नॉर्दर्न आयरलैंड जो है वो यहाँ पे यूके का पार्ट है, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड यहाँ पे यूरोपियन यूनियन का पार्ट है और बीच में जो इनके बॉर्डर है it's a open border, बिल्कुल ओपन बॉर्डर है, सब लोग यहाँ पे शांति से रहते हैं, इधर उधर जा सकते हैं। बट यहाँ पर जब यूके अलग होगा तो सारी की सारी चीज़ें शायद हम लोगों को बदलती हुई नजर आएँ, क्योंकि इकोनॉमिक पूरा का पूरा जो ट्रेड है वो यहाँ पे बदल जाएगा ना। ओपन जो बॉर्डर है it was a major part of the peace agreement, but if the UK leaves European Union without a proper agreement, यहाँ पे बहुत ही हार्ड बॉर्डर बनता हुआ नजर आएगा हम लोग को नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में, जिसका बैकड्रॉप सिनेरियो यहाँ पर हम लोगों को नहीं पता वो किस तरीके से क्रिएट किया जाएगा। ओके, और यहाँ पर ये जो पूरा जो टॉपिक है नॉर्दर्न आयरलैंड का वो यहाँ पे ए डिकेड ओल्ड है। 1998 के अंदर एक गुड फ्राइडे एग्रीमेंट हुआ था जिसके अंदर यहाँ पे जो बॉर्डर थे उनको ओपन बॉर्डर बना दिया गया था। तो चीज़ें हमें फिर से घूमती हुई नज़र आ सकती हैं यूके के अंदर। आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। न्यूज़ आपको मिलती है quota and a verdict, what is the basis for challenging the 10% quota for the economically backward section.
यहाँ पे जो आर्टिकल है मैं आपको उसको बहुत ही सिंपल सेंस में समझा देता हूँ। 10% कोटा किन लोगों को मिला है जो कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं, और जो 10% कोटा मिला है वो यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी या ओपन कैटेगरी था वहाँ से 10% मिला है, और जो 50% वाला जो क्लॉज था उसको एक्सीड करके ये कोटा प्रोवाइड किया गया है। इसी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर यहाँ पे केस डला। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केस डला उसके अंदर बोला गया कि जो 10% कोटा मिला है it's against the basic structure of our Indian constitution, क्योंकि जो हमारे सामने इंदिरा स्वानी जजमेंट आया था, जो इंदिरा स्वानी केस आया था 1992 के अंदर, उसने दो इंपॉर्टेंट बात की थी। पहली जो इंपॉर्टेंट बात थी वो ये थी कि 50% से ज़्यादा यहाँ पे कोटा एक्सीड नहीं कर सकता। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये कही थी कि इकोनॉमिक क्राइटेरिया कोई भी सोल क्राइटेरिया नहीं हो सकता किसी को रिजर्वेशन प्रोवाइड करने के लिए। फिर भी हमारे सामने आया 103 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2019, जिसने 10% का कोटा प्रोवाइड किया इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को। सुप्रीम कोर्ट के अंदर यहाँ पे बातचीत चल रही है और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर मुद्दे को यहाँ पर आगे भेज दिया है एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास। Now what is the background of this particular case? इस केस का यहाँ पे बैकग्राउंड अगर आप लोग ट्रैक करोगे तो दिसंबर 1980 के अंदर यहाँ पे सेकंड बैकवर्ड क्लास कमेटी बैठी थी जिसको हेड कर रहे थे बीपी मंडल। जिस कमीशन को आप लोग मंडल कमीशन के नाम से जानते हो, उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी जिसने रिकमेंड किया था 27% reservation for the other backward classes और 22.5% reservation for the scheduled caste and scheduled tribes. उसके एक दशक बाद अगस्त 1990 गवर्नमेंट ने इशू किया एक मेमोरेंडम और यहाँ पे प्रोवाइड किया 27% of vacancies for the socially and educationally backward classes, जिनको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू यहाँ पे फिलअप किया जाना था। वायलेंट प्रोटेस्ट हुआ उस समय पर, बट सारी की सारी चीज़ों को नॉर्मलाइज ले लिया गया। और यहाँ पे अब आप देखोगे मंडल कमीशन का जो केस है, a 9 judges bench of the Supreme Court pronounced 6-3 majority verdict on the Mandal Commission case, जिसने अपहोल्ड किया 27% quota in the first OM but struck down the 10% quota on the basis of economic criteria. उस समय भी 10% का कोटा था इकोनॉमिक क्राइटेरिया पे दिया हुआ, जिसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया था। तो मेन फाइंडिंग जो थी वो मैंने आपको बताई कि 50% से ऊपर लिमिट नहीं हो सकती और दूसरा इकोनॉमिक क्राइटेरिया सोल क्राइटेरिया नहीं हो सकता। यही सारी चीज़ें इंदिरा स्वानी केस के बारे में थी जो मैंने आपको बता दी। आप लोग यहाँ पे नोट्स डाउनलोड कर लेना मेरे Telegram लिंक से। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 15 पे आपको खबर मिलती है, हम लोग साइंस एंड टेक पे आ गए हैं। A gel to selectively remove oil और वाटर। यहाँ पे एक जेल बनाया गया है, एक जेल लाइक स्ट्रक्चर बनाया गया है और जेल जो बनाया गया है वो एक नेचुरल पॉलीमर से बनाया गया है जिसका नाम है चिस्टोसैन। चिस्टोसैन एक टाइप ऑफ पॉलीसैकेराइड होता है जिसको चिस्टिन शेल, जैसे श्रिम्प वगैरह होते हैं, उनके शेल से यहाँ पे एक्सट्रैक्ट किया जाता है और ये एक बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट होता है।
बेसिकली इस प्रोडक्ट को दो तरीकों से बनाया गया है। इसमें एक प्रोडक्ट है जो कि वाटर रिपेलिंग मटेरियल है, दूसरा प्रोडक्ट है जो कि ऑयल रिपेलिंग मटेरियल है। रिपेलिंग का मतलब होता है उससे दूर जाता है। जो वाटर रिपेलिंग मटेरियल अगर उसके पास आप पानी लाओगे तो वो दूर भग जाएगा। ऑयल रिपेलिंग मटेरियल के पास अगर आप तेल लाओगे तो वो उससे दूर भग जाएगा। यहाँ पे जो रिसर्चर्स हैं हमारे IIT Guwahati के, उन्होंने यहाँ पर इस पर्टिकुलर चिस्टोसन को मॉडिफाई किया है, केमिकली मॉडिफाई किया गया है और हमारे सामने रखा गया है, जिसकी मदद से हम लोग ऑयल को यहाँ पे पानी से रिमूव कर सकते हैं। जैसे मिक्सचर हो जाता है, ऑयल स्पिल्स हो जाती हैं, वहाँ से हम लोग रिमूव कर सकते हैं। कैसे रिमूव होता है यहाँ पे? मान लो एक स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पे तेल है और यहाँ पे पानी मिक्स हुआ हुआ है। जहाँ पे पानी है वहाँ पे आप लोग ऑयल रिपेलिंग मटेरियल को छिड़क दो, जहाँ पे ऑयल है वहाँ पे वाटर रिपेलिंग मटेरियल को छिड़क दो, उनके जेल को छिड़क दो और सारी की सारी चीज़ें हमें अलग होती हुई नजर आएंगी। तो जेल है वो सेपरेट कर सकता है kerosene, motor oil, olive oil, यहाँ तक कि क्रूड ऑयल को भी फ्रॉम वाटर। सेलेक्टिव सेपरेशन यहाँ पे हम लोग करते हैं। एफिशिएंसी इसकी बहुत अच्छी है, 95% से बेहतर है। और जो जेल है it is based on the material is mechanically robust और केमिकली स्टेबल ये पर्टिकुलर मटेरियल है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तीन आपको और खबरें देखने को मिलती हैं आज। पहली जो न्यूज़ है वो है ओशियन गिव वे। यहाँ पे बताया जा रहा है कि 1994 से 2007 के बीच में अगर आप लोग देखोगे जो CO2 emit किया गया पूरी पूरी दुनिया में, उनमें से 30% CO2 यहाँ पर हमारे ओशियंस ने एब्जॉर्ब कर लिया। अब यहाँ पे सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि आगे आने वाले टाइम में, फ्यूचर में क्या हमारे ओशियंस और ज़्यादा CO2 absorb कर सकते हैं। दूसरी जो आपको न्यूज़ देखने को मिली वो ये है DNA therapy for vision. यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी डिस्कवरी, जो लोग ब्लाइंड हैं या जिन लोगों की आईसाइट वीक है उनके लिए एक बड़ी डिस्कवरी हुई है। यहाँ पर एक चूहे के अंदर एक्सपेरिमेंट किया गया, जो चूहा देख नहीं सकता था, उसके अंदर कुछ जीन थेरेपी प्रोवाइड की गई और यहाँ पे जीन प्रोवाइड किए गए for green light receptor into the eyes, और यहाँ पे वायरस की मदद से उनको यहाँ पे इम्बाइब किया गया था और देखने को मिला कि वो चूहा देखने लगा है। ओके, वो चूहा ब्लाइंड नहीं रहा है। तो डीएनए थेरेपी हुई है फॉर the vision. यहाँ पे आपको एक और चीज़ मिलती है जो थर्ड है, it's a very important, आप लोगों ने इकोसिस्टम में पढ़ा होगा सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस का मतलब होता है दोनों एक दूसरे से बेनिफिट पहुंचाएं, कोई चीज़ दूसरी चीज़ से जुड़ी हुई हो और दोनों का बेनिफिट हो, उसे हम लोग सिम्बायोसिस कहते हैं। ब्राज़ील के अंदर साइंटिस्ट ने इस चीज़ को डिटेक्ट किया है कि एक एम्फीबियन, बेसिकली यहाँ पे फ्रॉग के ऊपर किया गया, फ्रॉग के ऊपर एक टाइप ऑफ बैक्टीरिया होता है जो कि फ्रॉग की मदद करता है एक पर्टिकुलर ऑर्डर को यहाँ पे जनरेट करने में, एक पर्टिकुलर सुगंध यहाँ पे निकालने में, जिस सुगंध की मदद से यहाँ पे फ्रॉग, जो फीमेल फ्रॉग है जो उसकी काउंटर पार्ट है, उसको अट्रैक्ट करता है और फिर उनकी मेटिंग हो पाती है।
और यहाँ पे क्या फ़ायदा हुआ, फ्रॉग का भी फ़ायदा हुआ और बैक्टीरिया भी उस फ्रॉग के ऊपर रहता है और वहीं से ही वो खाता है, उसकी स्किन के ऊपर होता है। तो यहाँ पे एक सिम्बायोसिस रिलेशनशिप हम लोगों को देखने को मिली और माइक्रो ऑर्गेनिज्म का रोल देखने को मिला हम लोगों को कितना ज़्यादा होता है। आगे बढ़ते हैं, आपको एक और आर्टिकल मिलता है the lost tail that wags research trails. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो ये है कि जो लिजार्ड्स होते हैं, जो छिपकलियाँ होती हैं, उनकी जो पूंछ होती है वो रीजनरेट कैसे हो जाती हैं। सिंपल सेंस में यहाँ पर दो अलग अलग तरीके बताए गए हैं इस आर्टिकल के अंदर। जो पहला तरीका है वो ये है कि यहाँ पर जो लिजर्ड की जब पूंछ अलग हो जाती है उस समय 326 जीन्स ऐसे होते हैं जो कि एक ही पर्टिकुलर जगह पर फोकस करने लगते हैं और उनको रीग्रो करने में मदद करते हैं। उन सारे के सारे सेल्स को, उन पर्टिकुलर टाइप ऑफ सेल्स को हम लोग सैटेलाइट सेल्स के नाम से जानते हैं। यही particular type of satellite cells हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर भी होते हैं। जब हमारी कोई मसल ब्रेकडाउन हो जाती है उस समय पर यही सेल्स उस मसल को रीग्रो करते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ बताई गई कि जो लिजर्ड्स हैं उनकी एंट्रीज दुनिया में थोड़ी देर में हुई है। इनसे पहले अर्थवॉर्म और फ्लैट वॉर्म्स भी आ गए थे। अर्थवॉर्म के अंदर भी सिमिलर टाइप ऑफ चीज़ होती है। अगर आप अर्थवॉर्म्स को यहाँ पे चॉप ऑफ कर दो, कट कर दो, अर्थवॉर्म को काट दो, तो वो भी उसी पर्टिकुलर जगह से रीग्रो हो जाता है। तो बायोलॉजिस्ट ने इन्हीं सब चीज़ों को खोजने की कोशिश करी और यहाँ पे एक जो रिसेंट स्टडी आई है उसमें ये देखा गया है कि यहाँ पे लिजर्ड से लेकर ह्यूमन तक दो अलग अलग टाइप के जीन्स होते हैं। एक जीन का नाम होता है WNT, एक का नाम होता है BMP। जो WNT होता है वो मीडिएट करता है फॉर the development pathway और यहाँ पे सेल्स को आप कह सकते हो एक सिग्नल प्रोवाइड करता है, सेल्फ रिन्यूअल सिग्नल प्रोवाइड करता है। जो BMP होता है वो अलग जीन होता है जो कि ये देखता है कि ग्रोथ कितनी ज़्यादा हो रही है, जो कि एक मीडिएशन का काम करता है उस पाथवे के बीच में कि यहाँ पे ऑर्गन्स कैसे डेवलप हो, बॉडी के अंदर डेवलपमेंट कैसी हो। तो यहाँ पे किन किन कारणों से यहाँ पे जो पूंछ होती है वो रीजनरेट हो जाती है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया। साथ ही यहाँ पे बायो एनर्जेटिक कॉस्ट के बारे में भी जिक्र आया। यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी बोली गई, जब पहली बार पूंछ कटती है किसी भी छिपकली की, किसी भी लिजार्ड की, तो जब दूसरी बार जो यहाँ पे उसकी नई टेल आती है वो पहले के मुकाबले बोन में यहाँ पे कमज़ोर होती है। पहले वाली बोन यहाँ पे स्ट्रांग होती है, दूसरी वाली बोन यहाँ पे कमज़ोर होती है। उस पर्टिकुलर चीज़ को बताया गया इस आर्टिकल में और वो इम्परफेक्ट रेप्लिका होता है। ऐसा नहीं होता जिस टाइप की वो पहली पूंछ थी उसी तरीके की वो दूसरी पूंछ भी आएगी। और यहाँ पे जो अर्थवॉर्म्स होते हैं उनका तो आप सर भी अलग कर दो तब भी वो ग्रो कर जाते हैं। उसमें भी ये 326 जीन्स जिन्हें हम लोग सैटेलाइट सेल्स के नाम से जानते हैं, एज वेल एज जो मैंने आपको पीछे यहाँ पे दो अलग अलग टाइप ऑफ जीन्स बताए, जो सेल्स बताए, उनकी मदद से ही ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं। पेज नंबर 15 पे आपको एक और खबर मिलती है, tropical gel protects farmers from pesticides. जब फार्मर्स हमारे पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करते हैं तो उनकी बॉडी के ऊपर भी उसके नेगेटिव इम्पैक्ट होते हैं। एग्रीकल्चर वर्कर्स के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट होते हैं जब वो पेस्टिसाइड को स्प्रे करते हैं।
उनको बचाने के लिए यहाँ पर एक नेचुरल पॉलीमर का इस्तेमाल किया गया जिसका नाम है चिस्टोसैन। ये वही पॉलीमर है जिसकी मदद से पीछे हम लोगों ने ऑयल और वाटर को अलग करने के लिए यहाँ पे जेल प्रोड्यूस किया था। तो इसको यहाँ पे बनाया जाता है from the waste shell of crabs and shrimps, और इसके अंदर कुछ न्यूक्लियोफाइल और कुछ एक्वा रीएजेंट यहाँ पे डाले गए हैं। इसको एक पीएच मेंटेन किया गया और इसकी मदद से क्रीम बनाई गई है। ये पर्टिकुलर वो क्रीम है जो कि एंटी पेस्टिसाइड क्रीम है, इसे फार्मर्स अपनी बॉडी पे लगा सकते हैं और ये बेसिकली एक फिजिकल बैरियर का काम करता है और केमिकली डीएक्टिवेट कर देता है पेस्टिसाइड्स को। ठीक है, since pesticides can inhibit enzymes in blood, और बहुत सारे यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स भी किए गए हैं रैट ब्लड के ऊपर ये देखने के लिए कि जो जेल है वो असलियत में प्रिवेंट भी करता है या नहीं पेस्टिसाइड को घुसने से, और यही देखा गया कि ये जेल जो होता है ये प्रिवेंट करता है और यहाँ पे फार्मर्स की मदद कर सकता है और वो आराम से पेस्टिसाइड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे आपको एक और खबर मिलती है सोलर सुनामी के बारे में। Solar tsunami can trigger the sunspot cycle. एक चीज़ याद रखना, जब सनस्पॉट साइकिल होती है तो हमारी अर्थ के अंदर टेम्परेचर हमें थोड़ा लो होता हुआ नजर आता है। सनस्पॉट साइकिल यहाँ पर वो साइकिल्स होती हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा हमें रिएक्शन देखने को मिलता है, बट वो सन के ऊपर भी वो वाले एरिया होते हैं जहाँ पे टेम्परेचर कम हो जाता है। ऐसा माना गया है कि जो सोलर डायनामो होता है, सोलर डायनामो वो होता है जो नेचुरली अकरिंग जनरेटर होता है। सन के अंदर एक रिवर ऑफ आयरन घूमती रहती है जो कि इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे जनरेट करती है। हमें सनस्पॉट यहाँ पे हर 11 साल में देखने को मिलते हैं और यहाँ पे उन्हीं की खोज की जा रही है कि ये किस वजह से होते हैं। यहाँ पे सजेस्ट किया गया कि सनस्पॉट साइकिल का एक बहुत बड़ा कारण है सोलर सुनामी। तो आपको याद रखना है क्या कारण है, सोलर सुनामी। और जब एक सनस्पॉट साइकिल खत्म होती है तो सोलर सुनामी अपना अगला काम करना चालू कर देती है। Extreme temperatures and pressure conditions that prevail some 20,000 kilometre below the sun surface, वो यहाँ पे एक बहुत बड़ा कॉज है सनस्पॉट का। जो यहाँ पे साइकिल होती है वो एक प्लाज्मा होता है जिसके अंदर यहाँ पे हाइड्रोजन और हीलियम होता है आयोनाइज्ड स्टेट के अंदर। तो जो हमारी टोरोनाइड मैग्नेटिक फील्ड होती है सन के अंदर, वो ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में यहाँ पे मूव करवाती है उन पर्टिकुलर सारी की सारी रिवर को, मतलब रिवर ऑफ आयरन को, रिवर ऑफ हाइड्रोजन को, हीलियम को मूव कराती है। और मैग्नेटिक फील्ड हमारे वो बैंड्स होते हैं जो कि यहाँ पे इस तरीके से मूव करते हैं और इस वजह से भी यहाँ पे ट्रिगर होता हुआ नजर आता है हमें सन स्पॉट्स। ओके, और ये जो सुनामी होती हैं, जो सुनामी वेव्स होती हैं सन के अंदर, ये 1000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव करती हैं, carrying excess of plasma to the middle latitudes. Okay, और जो सुनामी वेव्स होती हैं they can traverse the required distance in a few weeks unlike the earlier models. इसी तरीके से आपको देखने को यहाँ पे मिला कि यहाँ पर जो ये फील्ड्स होती हैं, they place required that there is extra mass pushing at the bands. बहुत सारा मास यहाँ पे बैंड की तरफ मूव करता है from the higher latitude. So higher latitude से यहाँ पे सन के सेंटर की तरफ ये मास मूव होता हुआ हम लोगों को नजर आता है और यहाँ पे हमें सुनामी देखने को मिलती है सन के अराउंड। इसे एक बहुत बड़ा कारण बताया गया है सनस्पॉट साइकिल का। आज के न्यूज़पेपर में इतनी खबरें थी। कैसा लगा आप लोगों को? आप लोग लाइक का बटन दबाकर मुझे बता सकते हो। वीडियो को एंड करते हैं। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a good day ahead.